हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने कच्चे आलू और पोहे से बनी एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और हेल्दी भी है। तो फ्रेंड्स, आइए बिना देरी किए हुए इस रेसिपी को बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले करना क्या है, हमें 200 ग्राम जाड़े वाले पोहे लेने हैं। मोटे वाले पोहे आते हैं, वही वाले पोहे लेने हैं। अब पोहे को हमें अच्छे से धोकर साफ़ करना है। इसके लिए हम इसमें दो से तीन बार पानी डालकर अच्छे से धो लेंगे ताकि इसका जो गंदापन है वो निकल जाए। और ये देखिए, पोहे को हमने धो लिया है, पोहा हमारा तैयार है। तो 10 मिनट के रेस्ट पर इसे रखेंगे, तब तक मसाले तैयार कर लेंगे। चार पांच लहसुन की कलियां ली हैं, उसे मिक्सर की वाटी में डाल देंगे। एक हरी मिर्च डाल देंगे, आधा कटा हुआ प्याज डाल देंगे। प्याज को हमने बारीक काट करके डाला है। थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर आधा चम्मच डाल देना है। इसके बाद हमें यहीं पर टेस्ट के हिसाब से आधा चम्मच नमक डालना है। आधा चम्मच नमक हम बाद में डालेंगे, बस इसे पीस लेना है। तो चलिए मसाले तैयार हैं, तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो यहाँ पर गैस पर एक कढ़ाई रखी है, कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है। ऑयल हमारा अच्छा गर्म है। तो यहाँ पर हमने दो आलू काट कर रखे हैं, उन्हें डाल देंगे। अब आलू को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक आलू अच्छे से पक न जाए। तो ये देखिए दोस्तों, इसी तरीके से हमें आलू को फ्राई करना है और आलू हमारा पक सा गया है, तो बस यहीं पर हम इसे निकाल लेंगे। तो ये आलू भी तैयार है। तो चलते हैं मसालों की तरफ। तो इसी कढ़ाई में हमने एक हरी मिर्च लिया है, थोड़े से कड़ी पत्ते लिए हैं, राई के दाने लिए हैं, उन्हें डाल दिए हैं। और जैसे ही ये सब तड़कने लगे तो जो आधा प्याज बच गया था उसे हमने काट कर इसमें तड़के लगा दिए हैं। अब तड़के को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इसी तरीके से हमें इसे मीडियम फ्लेम पर पकाना है। और जैसे यह गोल्डन फ्राई होने लगे तो हमें करना क्या है, जो मसाले हमने पीस कर रखे हैं वो मसाले हमें इसमें डाल देने हैं। तो ये देखिए, इस तरीके से मसाले डाल देने हैं। और इसी जो प्लेट है, इसी प्लेट में हमें दो चम्मच पानी डालकर उसे भी मसालों में डाल देने हैं और मसालों को अच्छे से भूनना है। ध्यान रहे मसाले जले नहीं। दोस्तों, आपने पोहे तो बहुत ही बनाए होंगे, एक बार मेरे तरीके से इस पोहे को बनाकर ज़रूर ट्राई करना, आपको यह रेसिपी खाने में काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये लीजिए, ये देखिए हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। तो अब हमें करना क्या है, यहीं पर हमें जो आलू हमने फ्राई किए थे उन्हें डाल देने हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालना है, थोड़ा सा नमक डालना है और थोड़े से नींबू का जूस भी डाल देना है। अब इन सभी चीज़ों को हमें चलाकर अच्छे से पका लेना है।
दोस्तों, आज हम बना रहे हैं मसाला पोहा और मसाला पोहा हमारा काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा अगर आप इस तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। तो यहीं पर हमें करना क्या है, भुना हुआ सिंगदाना लिया है, उसे इसमें डाल देना है। तो आधा वाटी भुना हुआ सिंगदाना था, उसे डाल दिया है। अगर आपके पास कच्चा सिंगदाना हो तो आप उसे पहले ही फ्राई कर लेना और फिर इस तरीके से बाद में डाल देना। तो ये लीजिए दोस्तों, ये देखिए हमारा मसाला जो है वो तैयार हो गया है। तो थोड़ी देर हम इसे और भुनेंगे। उसके बाद हम इसमें जो पोहे हमने रखे हैं, पोहे हमारे अच्छे से फूल गए हैं, उन्हें हमें इसमें डाल देने हैं। दोस्तों, अगर आप भी इस तरीके से पोहे बनाएंगे तो एकदम खिले खिले पोहे बनेंगे और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी बनेंगे। तो ये देखिए मसालों में हमने पोहे मिला दिए हैं और आप देख ही सकते होंगे कि हमारे पोहे कितने ज़्यादा खिले खिले बने हैं। तो फ्रेंड, वीडियो में अगर कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। तो पोहे को हम इस तरीके से मिला लेंगे। अब इसके बाद हमें इसके ऊपर डालना है कटा हुआ धनिया का पत्ता। तो धनिया का पत्ता भी डालकर हम इसे अच्छे से चलाकर मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, हमारा मसाला पोहा बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरीके से एक बार मसाला पोहा बनाकर ज़रूर ट्राई करें और आपको यह रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो चलिए, हमारा पोहा तैयार है तो हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो एक प्लेट ले लेंगे और इसमें अपने पोहे को निकाल लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमें पोहे को प्लेट में निकाल लेना है। अब इसके बाद हमने लिया है बारीक वाला सेव, तो इसके ऊपर बारीक वाला सेव डाल देंगे। आप चाहें तो यहीं पर कटा हुआ टमाटर और कटा हुआ प्याज भी डाल सकते हैं और इसके ऊपर थोड़े से धनिया के पत्ते भी डाल देने हैं। ये लीजिए, गर्मा गर्म पोहा तैयार है। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। बाय।